नमस्कार दोस्तों, welcome to our channel codeofknowledge। आज का हमारा वीडियो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट लीगल कंसेप्ट पे होने वाला है, जिसे एक बार फिर से ऑनरेबल MP High court ने अपने एक केस के थ्रू दोहराया है। ये केस लॉ हमारे क्रिमिनल लॉ का एक लैंडमार्क जजमेंट है। इस केस का नाम है Rohan Naik versus state of MP। इस केस में बेसिकली ये डिसाइड किया गया है कि जितने भी हीनियस क्राइम्स होते हैं, मतलब कि हाई ग्रेविटी वाले ऑफेंसेस में सेटलमेंट नहीं किया जा सकता। हाई ग्रेविटी ऑफ ऑफेंसेस मतलब ऐसे क्राइम्स जो स्टेट के अगेंस्ट में काफ़ी सीरियस होते हैं। For example rape, murder, attempt to rape, attempt to murder, grievous hurt या फिर पॉक्सो से रिलेटेड केसेस जिसमें ह्यूमैनिटी को ताक पे रख दिया जाता है। तो ऐसे केसेस में सेटलमेंट अलाउड नहीं होता। क्यों? क्योंकि ये ऐसे केसेस होते हैं जिनमें सोसाइटी लार्ज एक्सटेंट पे इम्पैक्ट होती है। ऐसे लोग जो ऐसे क्राइम्स करते हैं उन्हें इस सोसाइटी में अलग रखे जाने की ज़रूरत होती है, इसलिए ऐसे क्रिमिनल्स के लिए जेल बनाया गया है। वैसे तो छोटा हो या बड़ा, क्राइम तो क्राइम ही होता है और स्टेट के अगेंस्ट ही होता है, पर फिर भी कई बार मजबूरी में क्राइम करना पड़ जाता है। फॉर एग्जांपल, एम्बुलेंस को रास्ता देने के लिए ट्रैफिक सिग्नल को तोड़ देना, या फिर कई क्राइम्स गलती से भी हो जाते हैं जिन्हें आदमी करना नहीं चाहता, अनइंटेंशनली वो हो जाते हैं। ऐसे केसेस में सेटलमेंट करके अक्यूज पर्सन को छोड़ा भी जा सकता है। ऐसे केसेस के लिए हमारे लॉ भी लीनियंट है, क्योंकि इन केसेस के लिए हमारे पास सीआरपीसी में प्ली बार्गेनिंग के सेक्शंस ऑलरेडी प्रोवाइडेड हैं और फर्स्ट टाइम ऑफेंडर्स के लिए प्रोबेशन ऑफ ऑफेंडर्स एक्ट भी बना हुआ है। चलिए अब हम अपने केस पे चलते हैं। बेसिकली इस केस में MP High court ने Modesty of a women पे कमेंट किया हुआ है। Modesty of a women is worshipped in our country. जितने भी गंभीर अपराध महिलाओं के साथ होते हैं, रेप उनमें से सबसे बड़ा है। जब भी किसी महिला का रेप होता है तो वो केवल उसे फिजिकली हरास नहीं होता करता, वो उसके इमोशंस को बहुत अंदर तक चोट पहुंचाता है, जिससे कि वो महिला अपनी पूरी लाइफ नहीं भूल पाती है। ऐसे मानसिक स्थिति के साथ जीना बहुत मुश्किल होता है। तो इसमें विमेन को नॉर्मल लाइफ में फिर से वापस लौटने में बहुत टाइम लग जाता है और बहुत ज़्यादा हमें संवेदनशील रहना पड़ता है।
A women survives as a mother, wife, sister and daughter etcetera of every person. Her body is known as her own temple as she is specifically known for her sacrifices. Her sacrosanct entity is required to be protected in every circumstances. तो हम लोग जानते ही हैं हमारी लाइफ में विमेन का कितना बड़ा रोल होता है, मदर, वाइफ, सिस्टर, डॉटर। और इसीलिए क्या होता है कि उनकी जो बॉडी होती है वो जैसे एक नए लाइफ को बर्थ भी देती है, तो इस वजह से वो एक स्पेशल ह्यूमन बीइंग है जिसे हमें प्रोटेक्ट करना ही चाहिए और वो एक सैक्रोसैंक्ट एंटिटी भी है। इसीलिए हमारे हिंदू संस्कृति में विमेन को देवी की तरह समझा जाता है, देवी की तरह उन्हें सम्मान दिया जाता है। तो बेसिकली जितने भी सीरियस क्राइम्स होते हैं उसमें सेटलमेंट नहीं किया जा सकता, ऐसा ऑनरेबल कोर्ट का कहना है। और कुछ महीने पहले ही दिल्ली हाई कोर्ट ने भी एक ऐसा जजमेंट दिया था जिसमें ये कहा गया था कि crime can not be wiped off by passing compensation to the victim. जो ये दिल्ली हाई कोर्ट का डिसीजन था ये सेक्शन 307 आईपीसी से रिलेटेड था, और क्योंकि उसे भी एक सीरियस ऑफेंस माना जाता है इसीलिए दिल्ली हाई कोर्ट ने सेटलमेंट होने के बाद भी, विक्टिम को कंपनसेशन देने के बाद भी इन सेक्शंस को क्वैश नहीं किया एफआईआर पे। तो इस केस में जस्टिस अनूप कुमार मेदिरत्ता जी ने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ऑब्जर्वेशन दिया था। इसमें उन्होंने कहा कि heinous and serious offence as it is generally treated as a crime against the society and not the individual alone, it should not be taken lightly and it should not be quashed. That means these sections under which, uh, the offense has been done should not be removed from FIR. अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप लोग इसमें कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में हमें सजेशन ज़रूर दें, जिससे कि हम अपने वीडियोस को और इम्प्रूव कर सकें। Thank you.